हेलो स्टुडेंट्स, गुड मॉनिंग, क्लास UKG, सब्जेक्ट इंग्लिस आज का टॉपिक है फिल इन दा प्लेंग्स यहां आपन मैंने कुछ स्पेलिंग्स दी हैं जिनको अपन को फिल करना है जैसे पहले लिखा E, फिर डॉट डॉट्स लगें, फिर L लिखा फिर डॉट्स है यानि कि दो लेटर्स यहां पे लिखना और एक पाद में लिखना इनको भर के पूरी स्पेलिंग्स अपन बनाएंगे तो क्या बन जाएगा? A, इन दोनों में क्या भरेंगे? डबल P, फिर लिखा L, तो L के बाद क्या आता? E तो इस स्पेलिंग्स कि बन गई? A, पिल, ऐसे L, L के बाद जो डॉट्स खाली रखा है, उसमें E भर देंगे M लिखा है और जे लाइन की चीए वो डॉट्स खाली है तो उसके जगए क्या पर देंगे? O तो इस किसकी स्पेलिंग्स बन जाएगी? L, E, M, O, N, लेमन ऐसे ये है P, A, डबल R, O, T यानि इधर P के बाद A भरेगा और R के बाद O भर जाएगा स्पेलिंग किसकी बन जाएगी? पैरिट की R, O, S, E, रोज R के बाद O, S के बाद E तो बन जाएगा रोज D, O, इधर O भरेगा फिर G, D, O, G, डॉग, B, A, डबल L, बॉल, C, A, T, कैट T, O, G, डॉग, ठीक है इसको तीखना और हमें बार के सीट पर लिखकर बेज देना समझ में तो आगिया फिर से सुन लो एक बार एपिल, लैमन, पैरिट, रोज, डॉग, बॉल, कैट और एग E, डबल G आएगा, यहाँ पर तो यह बुझाएगा, यह हमें लिख करके भीज देना, सही से करना, ठीक है, यहाँ T में जो डबल निसान लगा है, वो उपर का गलते नीचे का सही है, यह T हो गया